तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MP पटवारी परीक्षा 9 अप्रैल शिफ्ट वन का एग्जाम एनालिसिस, जहां पर आज हम कवर करने वाले हैं Hindi, English, math, reasoning, GK, science, computer management के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को। वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। लास्ट में हम आपको बताएंगे कि किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आए हैं और आज की शिफ्ट का कट ऑफ कितना जा सकता है, ठीक है। बाकी ये हमारा नंबर है WhatsApp number seven zero five two five four seven double zero three. इस पर आप अपने प्रश्नों को भेज दिए कीजिए। जैसे ही आपका एग्जाम समाप्त होता है एक घंटे के भीतर अपने जितने प्रश्न आपको याद हो उन सभी प्रश्नों को इस पर भेज दिया कीजिए, ठीक है। बाकी अगर आपको प्रश्न से रिलेटेड या फिर कोई भी जानकारी आपको लेनी है तो आप डायरेक्ट हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारी इंस्टाग्राम आईडी है मिस्टर अतुल एट हंड्रेड, इससे आप सर्च करेंगे तो आप इंस्टाग्राम पर हमसे कोई भी प्रश्न डायरेक्ट पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के वर्तमान गृह मंत्री कौन है? आइए देखते हैं। सही आंसर है नरोत्तम मिश्रा, यानी कि अब मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के मंत्रिमंडल की तरफ जो है रुख कर चुका है व्यापम। तो मध्य प्रदेश के कुछ प्रमुख मंत्रियों के नाम फिलहाल हम बता दे रहे हैं। कल सुबह जो हम स्टैटिक जीके वाली वीडियो लेकर के आएंगे उसमें हम एक बार जो है मध्य प्रदेश के मंत्रिमंडल के प्रमुख मंत्रियों को भी कवर कर लेंगे, ठीक है। देखिए तो नरोत्तम मिश्रा इसका बिल्कुल सही आंसर है, जो वर्तमान में मध्य प्रदेश के गृह मंत्री हैं। कुछ अन्य मंत्रियों को देख लीजिए तो मुख्यमंत्री पता है शिवराज सिंह चौहान जी मुख्यमंत्री हैं, खेल मंत्री हैं यशोधरा राजे सिंधिया, वन मंत्री हैं कुंवर विजय शाह, ठीक है। जल एवं मत्स्य विभाग तुलसीराम सिलावट जी के पास में है, खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री हैं बिसाहू लाल और किसान एवं कल्याण मंत्री हैं कमल पटेल। इन सभी मंत्रियों को याद रखिएगा, आगे ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। बाकी अन्य जो मंत्री रह गए हैं तो कल हम स्टैटिक जीके की वीडियो सुबह अर्ली मॉर्निंग साढ़े छः बजे लेकर के आएंगे, क्योंकि आज हमने देखा है कि जो वाद्य यंत्र वगैरह है उनसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं और नोबेल पुरस्कार को भी शामिल कर लिया गया। आज नोबेल से भी एक प्रश्न आया था, तो उन सारे प्रश्नों को जो स्टैटिक जीके में पूछे जा रहे हैं तो इन प्रश्नों को हम कल सुबह छः बजे लेकर के आ रहे हैं। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वहां से आपके दो से तीन प्रश्न आ रहे हैं तो वो तीन नंबर भी आपके कवर हो जाएंगे। लगातार हमारे साथ बने रहिएगा, ठीक है। चलिए, इनमें से कौन सी गुरु रविंद्रनाथ टैगोर जी की रचना है? तो देख लीजिए पूरी रचना हमने आपको बता दी है। शायद आज आ, कौन सी पूछी गई थी ये पता नहीं, गीतांजलि पूछी गई थी, ऑप्शन में थी। पहले हम पूरी रचना आपको बता देते हैं। तो रविंद्रनाथ टैगोर ने कालजयी रचना गीतांजलि लिखी। साल उन्नीस सौ तेरह में साहित्य का नोबेल पुरस्कार भी इसी रचना के लिए इनको दिया गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये साहित्य का नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले गैर यूरोपीय, पहले एशियाई थे। साहित्य के अलावा चित्रकला और संगीत के क्षेत्र में भी महारत रखने वाले टैगोर की गीतांजलि, चोखेर बाली, गोरा, घरे बाइरे, काबुलीवाला और चार अध्याय समेत कई ढेरों जो है रचनाएं हैं। ये सारी रचनाएं गुरु रविंद्रनाथ टैगोर जी की हैं, ठीक है। बाकी एक प्रश्न और यहाँ से बनता है कि गांधी जी को महात्मा शब्द किसने कहा था? तो गांधी जी को महात्मा नाम से गुरु रविंद्रनाथ टैगोर जी ने ही पुकारा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? यह प्रश्न पूछा गया है। सही आंसर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। चलिए कुछ जानकारी देते हैं कि कब ये समिति बनी थी। तो 29 अगस्त उन्नीस को संविधान बनाने के लिए इसका निर्माण किया गया था। संविधान का निर्माण प्रारूप समिति, इसे ड्राफ्टिंग कमेटी भी कहते हैं, याद रखिएगा, ड्राफ्टिंग कमेटी, प्रारूप समिति, मसौदा समिति, इसी को कहा जाता है। नहीं पता चला कि मसौदा समिति पूछ ली, अब दिमाग में नहीं आ रहा कि मसौदा समिति क्या होती है, तो उसके भी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, ठीक है, के द्वारा किया गया था, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अलावा इस समिति में छह सदस्य और थे, मतलब कि प्रारूप समिति में कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो कुल सदस्यों की संख्या सात थी, ठीक है, याद रखिएगा। मसौदा समिति भी इसी समिति को कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। बाकी एक बात और आपको बता दें, अब यहाँ से समितियों के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो जितनी भी समिति संविधान बनाने में बनी हुई है उनके एक बार अध्यक्षों को जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। पंडित जवाहरलाल नेहरू किसके थे, ठीक है ना, और गृह मंत्रालय किस, गृह मंत्रालय वाली जो समिति बनी थी उसके कौन थे, ये सब आपको देख लेना है, ठीक है। चलिए एक प्रश्न आया था P M J A Y में ए का अर्थ क्या है, तो देख लीजिए ए का अर्थ है आरोग्य। अब P M J A Y का फुल फॉर्म क्या होता है देख लीजिए, इसका फुल फॉर्म होता है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ठीक है। तो इसी को हम आयुष्मान भारत योजना भी कहते हैं। तो आयुष्मान भारत योजना या फिर प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भारत सरकार की एक स्वास्थ्य योजना है, जिसे तेईस सितंबर 2000, अब ये क्या लिखा है <laughs> 2018 को जो है पूरे भारत में लागू किया गया था। हिंदी वाले शब्द आजकल समझ में नहीं आते भाई, ठीक है। तो बजट सत्र में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इसकी घोषणा की थी। वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है? अरुण जेटली जी नहीं है वर्तमान में। तो वर्तमान में कौन वित्त मंत्री हैं ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ये प्रश्न ऑफ द डे है, क्वेश्चन ऑफ द डे है, इसे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है। ये बता दें कि वर्तमान में लेडीज हैं कोई वित्त मंत्री, जिनको अभी टॉप हंड्रेड महिलाओं की सूची में शामिल भी किया गया था। कल हम जो करंट अफेयर पढ़ा रहे थे उसमें हमने आपको उनका नाम भी बताया था। अब इतना हिंट दे दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अंत में अशोक ने किस धर्म को अपना लिया था? किस धर्म को अंत में अशोक मानने लगा था? सही आंसर है बौद्ध धर्म को अंत में जो अशोक है वो मानने लगा था। चलिए देख लेते हैं। तो कलिंग युद्ध में हुई क्षति तथा नरसंहार में उनका मन युद्ध से उब गया और अपने कृत्य को लेकर के काफी व्यथित हो उठे। इसी शोक से उभरने के लिए वे बुद्ध के उपदेशों के करीब आते गए और अंत में उन्होंने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया, ठीक है। कलिंग युद्ध कब हुआ था? तो कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। अशोक जो है वो मौर्य साम्राज्य का सम्राट था और मध्य प्रदेश से कहाँ से संबंधित है? तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में जो है ये गवर्नर रहा करता था। कौन? अशोक, ठीक है, याद रखिएगा। प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश में किस किस स्थान पर जो है अशोक जो है गवर्नर बनकर रहता था, तो वो आपका क्या है? उज्जैनी है, ठीक है। कजाकिस्तान की नई राजधानी कौन सी है? तो अस्ताना जो है वो कजाकिस्तान की नई राजधानी है। ये राजधानी वाला खेल ना बहुत पहले से चल रहा है, इसकी कभी राजधानी बदल देते हैं, कभी फिर नई कर देते हैं, फिर नाम चेंज कर देते हैं, समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। तो चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो कजाकिस्तान ने अपने देश की राजधानी नूर सुल्तान का नाम बदल दिया है। नूर सुल्तान को अब अस्ताना के नाम से जाना जाएगा। दरअसल पहले नूर सुल्तान को अस्ताना के नाम से ही जाना जाता था। ऐसे में देश की राजधानी की नाम बदलने की बहुत पहले से मांग की जा रही थी। अब कजाकिस्तान के राष्ट्रपति ने राजधानी का नाम बदलने और अपने कार्यकाल को बढ़ा करके सात साल करने के संविधान संशोधन पर हस्ताक्षर कर दिए। मतलब इनका कुल मिलाकर के ये काम था कि भाई मेरा जो कार्यकाल है वो बढ़ जाए बस, ठीक है ना। तो राजधानी तो एक बहाना था, कुल मिलाकर अपने कार्यकाल को बढ़ाना था, ठीक है ना। तो वर्तमान में इसकी राजधानी का नाम हो गया है अस्ताना, ये आपको याद रखना है, ठीक है।
चलिए, राष्ट्रपति कौन है? तो कसीम जोमार्ट जो है वो यहाँ वर्तमान में राष्ट्रपति हैं। मुद्रा क्या है? तो कजाकिस्तानी टेन जो है वो यहाँ की मुद्रा है वर्तमान में, ठीक है। चलिए, प्रश्न आया था साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? कल जो स्टैटिक जी के सुबह आने वाली है उसमें हम नोबेल पुरस्कार जो प्रमुख नृत्य वगैरह हैं, इसके अलावा जो सितार वादक हैं और ढोलक वादक हैं, सरोद वादक हैं, इन सबको कल हम सुबह कवर कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से लगातार स्टैटिक जीके के चार से पाँच प्रश्न बन रहे हैं, ठीक है। उस वीडियो में ये सारी चीज़ें हम कवर कर लेंगे। आज हमने current affair, sports current affair को कवर किया है सुबह, क्योंकि कल तीन प्रश्न स्पोर्ट्स के आए थे, इस शिफ्ट में नहीं आया, लेकिन हो सकता है अगली शिफ्ट में स्पोर्ट्स के और प्रश्न आए, ठीक है। तो वो वीडियो जरूर देख लेना। इस वीडियो के अंत में स्पोर्ट्स के वीडियो वाली जो है वीडियो वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे जाएगी, ठीक है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार एनी एर्नॉक्स को दिया गया था। देखिए, तो साहित्य में वर्ष 2022 का नोबेल पुरस्कार फ्रांसीसी लेखक एनी एर्नॉक्स को साहस और नैदानिक तीक्ष्णता, जिसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति व्यथाओं और सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करती हैं, के लिए दिया गया है। इसका वो कृति जो है उसका नाम याद रखना, साहस और नैदानिक तीक्ष्णता के लिए एनी एर्नॉक्स को दिया गया है, जो फ्रांस की एक लेखिका है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भारत का केंद्रीय बैंक कल भी हमने सॉल्व कराया था और जो हमने अपनी जीडीपी वाली वीडियो बनाई थी उसमें सबसे पहले केंद्रीय बैंक के बारे में ही पूरी जानकारी आपको दी थी। तो भारतीय केंद्रीय बैंक कौन सा है, कब इसकी स्थापना हुई, आइए देख लेते हैं। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये ये जो है भारत का केंद्रीय बैंक है। इसे बैंकों का बैंक भी कहते हैं, भारत सरकार का बैंक भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और भारत का केंद्रीय बैंक भी इसी को कहते हैं। चलिए, इसकी स्थापना की बात करते हैं तो एक अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना reserve bank of India act 1934 के अनुसार हुई थी। किस समिति की सिफारिश पर, समिति पूछी जाती है तो हिल्टन यंग समिति की सिफारिश पर आरबीआई की जो है स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। एक प्रश्न बहुत पूछा जाता है, वही प्रश्न जो लोग कहते हैं कि अरे ये प्रश्न कहाँ से पूछ दिया, तो देखो आरबीआई का एक लोगो है, ठीक है ना, लोगो में कौन सा पेड़ है यह प्रश्न पूछा जाता है कई बार, तो याद रखिएगा पाम ट्री जो है वो यहाँ लोगो में दिखाया गया है। हिंदी में बात करें तो ताड़ का पेड़ जो है वो लोगो में है, किसके, आरबीआई के लोगो में, ठीक है। लोगो मतलब वो चिन्ह जो होता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिंजी का किला कहाँ स्थित है? हाँ भाई, ये ऐसा प्रश्न है लोगों का पूरा सर घूम गया भाई ये जिंजी का किला कहाँ से आ गया, कभी किसी ने सुना नहीं था। तो जिंजी का किला जो है वो तमिलनाडु में है। ये हमारा काम है कि हम ऐसे प्रश्नों को भी ढूंढ करके ले आएँ और डिटेल में आपको जानकारी दें, जिससे कि आगे अगर ये प्रश्न बने या इससे संबंधित कोई प्रश्न बने तो उसको आप आसानी से सॉल्व कर लें, ठीक है ना। इसीलिए आपका अपना Success junction चैनल अलग है सबसे, क्योंकि हम प्रश्न बताते हैं, फिर उत्तर बताते हैं, फिर उस उत्तर के बारे में डिटेल में जानकारी देते हैं, फिर उससे संबंधित कौन सा प्रश्न आ सकता है आगे उसके बारे में भी डिटेल में आपको जानकारी देते हैं। बाकी आपको बता दें एमपीएसआई और एमपीपीएससी इन सब के लिए हम अलग से क्लास चालू करने वाले हैं। हम एक पोल क्रिएट कराएंगे, उसमें आप जो है वोट कीजिएगा कि कौन एमपीपीएससी की तैयारी करना चाहता है, कौन एमपीएसआई की तैयारी करना चाहता है, ठीक है। तो एमपीपीएससी और एमपीएसआई की क्लास एक साथ में सुबह चलाया करेंगे और आपकी जो आपकी एमपी पुलिस हो गया, वनरक्षक हो गया, जेल प्रहरी हो गया, इसकी एक क्लास शाम को चलाया करेंगे। मतलब कुल मिलाकर प्रैक्टिस करवाने वाले हैं आपकी।
जैसे कि अगर शाम को हम वनरक्षक वन रक्षक कराएंगे तो वन रक्षक में हिंदी के, इंग्लिश के, मैथ के, रीजनिंग के दस दस सवाल जो है वो आपको हम दिया करेंगे, करंट अफेयर के दिया करेंगे और उनको सॉल्व कराया करेंगे शाम के समय, ठीक है। ठीक यही काम जो है प्रत्येक यूनिट एमपीपीएससी की उसको हम सुबह सॉल्व कराया करेंगे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेना। चलिए जिंजी दुर्ग की बात कर लेते हैं। तो जिंजी दुर्ग या जिसे सेंजी दुर्ग भी कहा जाता है, तमिलनाडु में स्थित एक दुर्ग है। यह दुर्ग विल्लुपुरम जिले में पुदुचेरी के पास स्थित है। यह इस प्रकार निर्मित किया गया है कि छत्र यह इस प्रकार निर्मित है कि छत्रपति शिवाजी ने इस किले को भारत का सबसे अभेद्य दुर्ग कहा था, ठीक है। सबसे अभेद्य दुर्ग माना था शिवाजी ने किसको, जिंजी के किले को, ठीक है। अंग्रेजों ने इसे पूरब का ट्रॉय कहा है, ठीक है। तो अंग्रेजों ने इसे पूरब का ट्रॉय कहा है। पूछा जा सकता है पूरब का ट्रॉय किसे कहते हैं, इसी जिंजी को जिंजी के किले को कहते हैं। शिवाजी ने किसे सबसे अभेद्य किला माना था, तो इसी जिंजी के किले को शिवाजी ने सबसे अभेद्य किला माना था, ठीक है। इनमें से सितार वादक कौन नहीं है, तो सारे सितार वादक हम आपको बता देते हैं, इनसे अलग जो ऑप्शन होगा वही उसका आंसर होगा। तो प्रमुख सितार वादक देख लीजिए, पंडित रविशंकर, पंडित रविशंकर, उमाशंकर मिश्र, बुद्ध बुद्धादित्य मुखर्जी, विलायत खां, शाहिद परवेज और वदे हसन। ये जो है वंदे हसन, ये सारे के सारे जो हैं ये सब सितार वादक हैं, ठीक है। इनसे अलग जो ऑप्शन होगा वही आपका उसमें आंसर होगा। अब सितार और सरोद एक जैसे लगते हैं ना, तो चलिए सरोद के बारे में देख लेते हैं कौन कौन प्रमुख सरोद वादक है। आगे आपसे सरोद वादक पूछे जा सकते हैं। बाकी कल हम स्टैटिक जी के सुबह लेकर के आएंगे, उसमें सारे जो वादन वाद्य यंत्र हैं उनके कौन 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 बजाने वाले हैं उन सबको हम कल सुबह कवर कर लेंगे, ठीक है। तो सरोद की बात करें तो अमजद अली खां, अलाउद्दीन खां, अली अकबर खां, विश्वजीत राय चौधरी, मुकेश शर्मा, बुद्धदेव गुप्त, ये सभी जो हैं वो सरोद वादक हैं। ये सब आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे कैसा प्रश्न है पता है, वो किराना घराना क्या होता है, ठीक है ना, और कौन कौन सा घराना क्या होता है, किससे संबंधित है, ये प्रश्न आगे आने वाले हैं, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न आबकारी में पूछे गए थे, ठीक है। तो वो सब हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं कल सुबह। गंगा स्वच्छता अभियान की शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी जी ने कब की थी, नमामि गंगे की शुरुआत कब की गई थी, कुल मिलाकर के ये पूछा जा रहा है। सही आंसर है 2014। मोदी जी ने आते ही सबसे पहला काम यही किया था, गंगा स्वच्छता अभियान शुरू किया था, ठीक है। तो देखिए नमामि गंगे कार्यक्रम 2014 में शुरू किया गया। नमामि गंगे कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा अनुमोदित एक एकीकृत संरक्षण मिशन है। यह राष्ट्रीय नदी गंगा के प्रदूषण, संरक्षण और कायाकल्प के प्रभावी उन्मूलन के दोहरे उद्देश्यों को पूरा करने के लिए बीस हजार करोड़ रुपए की बजट परिव्यय के साथ में शुरू किया गया। तो कितना पैसा खर्च किया गया है गंगा सफाई अभियान में, बीस हजार करोड़ रुपए जो है इसमें खर्च किए गए हैं, ठीक है। नमामि गंगे प्रोजेक्ट 2014 में शुरू किया गया था। बात करते हैं साइंस में, तो कल ही हमने आपको पूरा रोग रोग पढ़ाए थे कल शाम वाली शिफ्ट में। आज प्रश्न आया कि इनमें जो है रिकेट्स रोग जो है वो किस विटामिन की कमी से होता है, तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग होता है। अब एक बार हम फिर से आपको रिवाइज करा देते हैं, क्योंकि ये प्रश्न तो गलत होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि हम लगातार आपको रिवाइज करा रहे हैं, ठीक है ना। देखिए तो विटामिन ए रेटिनॉल कहते हैं जिसको, रतौंधी जीरोथैल्मिया हो जाता है। विटामिन बी वन जिसे थायमिन कहते हैं, बेरी बेरी रोग हो जाता है इसकी कमी से। विटामिन सी जिसे एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, स्कर्वी रोग हो जाता है इसकी कमी से। विटामिन जी डी जिसे कैल्सीफेरॉल कहते हैं, तो बच्चों में रिकेट्स होता है। देखिए यही प्रश्न आज पूछा है ना, बच्चों में रिकेट्स होता है। ऑस्टियोमेलेसिस ये पुरुषों में होता है, ठीक है ना।
और ऑस्टियोपोरोसिस ये महिलाओं में हो जाता है विटामिन डी की कमी से। तीनों याद रखिएगा क्योंकि आज पूछ लिया है कौन सा बच्चों वाला, तो कल महिलाओं वाला, परसों पुरुषों वाला भी पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए, विटामिन ई टोकोफेरोल प्रजनन में जो है कमी हो जाती है। विटामिन के फिलोक्विनोन रक्त का थक्का नहीं जमता है। ये सारे के सारे विटामिन हमने आपको क्लियर करा दी। एक बार फिर से लगातार हम रिवाइज करा ही रहे हैं, एक बार फिर से हमने आपको कवर करा दी। बाकी एक बात और बता दें, जो हमारी जीके जीएस और साइंस वाली वीडियो है, 15 मार्च से अब तक जितने प्रश्न पूछे गए हैं जीके जीएस और साइंस की वीडियो, उससे हर दिन 7 से 8 प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, बार बार पूछे जा रहे हैं, क्योंकि हमने सारे प्रश्नों को एक ही वीडियो में कंपाइल कर दिया है। वो वीडियो इसी वीडियो के अंत में आपको दिखाई दे जाएगी, उस पर क्लिक करके वो वीडियो जरूर देख करके जाना अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो, ठीक है। चलिए, एनाल्जेसिक दवाइयों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? सही आंसर है दर्द के उपचार के लिए एनाल्जेसिक दवाइयों का प्रयोग किया जाता है। एनाल्जेसिक को कहते क्या है? तो एनाल्जेसिक जिसे पीड़ाहारी कहते हैं, एक औषधि है जो चेतना को महत्वपूर्ण रूप से बदले बिना सीएनएस या फिर परिधि दर्द तंत्र में कार्य करके चुनिंदा दर्द से जो है राहत प्रदान करती है। आप खा लेते हैं ना, कॉम्बी फिल्म खा लिया, ठीक है ना, कोई दर्द की दवाई खा ली, तो वो सारी दवाइयाँ एनाल्जेसिक होती हैं। चलिए अगले अगला प्रश्न देखें तो पेड़ पौधों की जड़ों में कौन सा तत्व मौजूद रहता है? तो नाइट्रोजन ऑप्शन में था, नाइट्रोजन जो है वो पेड़ पौधों की जड़ों में मौजूद रहता है। नाइट्रोजन पेड़ पौधों को जड़ों के माध्यम से मिलता है, ठीक है। चलिए देखते हैं, पेड़ पौधों द्वारा भूमि से पानी एवं पोषक तत्व, वायु से कार्बन पोषक कार्बन और पोषक तत्वों के कार्य डाई कार्बन डाइऑक्साइड तथा सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा लेकर के अपने विभिन्न भागों का निर्माण करते हैं। मतलब कुल मिलाकर के ये बता रहे हैं कि पौधे अपना खाना कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, वायु से जो है कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ठीक है, और सूर्य का प्रकाश लेते हैं, लेकिन पौधों को जो नाइट्रोजन मिलती है वो नाइट्रोजन पौधे की जड़ों के द्वारा जो है उनके पास तक पहुँचाई जाती है। पानी जो है वो भी जड़ों के माध्यम से ही पहुँचता है, ठीक है। चलिए, मुख्य पोषक तत्व जो है वो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास हैं, जो कि पौधों की जड़ों के माध्यम से पौधे को प्राप्त होते हैं। इस प्रकार वो अपना खाना बनाता है, ठीक है। चलिए, लेड पेंसिल में कौन सा तत्व पाया जाता है? कल भी ये प्रश्न आया था, आ, कल सुबह वाली शिफ्ट में। तो लेड पेंसिल में ग्रेफाइट पाया जाता है। ग्रेफाइट के अन्य कौन कौन से उपयोग हैं, आइए देख लेते हैं। तो ग्रेफाइट कार्बन का एक अपरूप है, सबसे पहले आपको यही याद रखना है, कार्बन का अपरूप है या कार्बन का सबसे नर्म अपरूप है, ठीक है। और लेड बैटरी जो होती है, लेड बैटरी, उस लेड बैटरी में भी ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कार्य की इकाई को क्या कहते हैं? तो कार्य की इकाई जूल होती है। आज कार्य की इकाई पूछी गई है, ठीक है, यूनिट ऑफ वर्क पूछी गई है। कार्य का मात्रक जूल होता है, इसे संक्षेप में जे से निरूपित किया जाता है। एक जूल बराबर एक न्यूटन प्रति मीटर होता है, ठीक है। और अब मूल मात्रक से प्रश्न बनेंगे कि कितने मूल मात्रक हैं, तो साल सात जो है वो मूल मात्रक है अपने पास। कौन कौन से? मीटर है, किलोग्राम है, सेकंड है, एम्पियर है, केल्विन, कैंडेला और मोल। ये सात मूल मात्रक हैं, याद रखिएगा। यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि इनमें से कौन सा मूल मात्रक है, कौन सा मूल मात्रक नहीं है, ठीक है। बाकी टेस्ट के लिए हमने आपको बताया, जैसे आपके प्रश्न आ रहे हैं आपके एग्जाम में, as it is test series जो है वो बनाई गई है chauhan academy के द्वारा। तो chauhan academy ऐप पर जाइए, वहाँ पर आप इसको chauhan academy ऐप ऐप को डाउनलोड कर लेंगे प्ले स्टोर से। फिर वहाँ पर पटवारी वाले सेक्शन में जाकर के आप इस टेस्ट सीरीज को खरीद सकते हैं।
एक सौ पचास रुपये वर्तमान में प्राइस है, लेकिन जैसे आप अतुल टेन कूपन कोड लगाएंगे ये पिचहत्तर रुपये की आपको मिल जाएगी। और जो टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है ना, वो यहाँ पर आप बेहतरीन प्रैक्टिस करके अपना टाइम मैनेजमेंट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ प्रश्न वैसे ही आ रहे हैं जैसे परीक्षा में आते हैं, पहले हिंदी फिर इंग्लिश, एकदम से मैथ आ गया, एकदम से रीजनिंग आ गई, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं मात्र पचहत्तर रुपये में ये कूपन कोड लगाने के बाद में, ठीक है। बाकी यहाँ से कोई भी कोर्स आप खरीद सकते हैं। एम पी डी जे का कोर्स शुरू हो गया है और बहुत सारे कोर्स, एमपी पुलिस का नया कोर्स शुरू हुआ है, ठीक है ना। और आपका जो है MP patwari तो हो ही चुका है, छोड़िए, जेल प्रहरी का नया कोर्स शुरू हुआ है, तो ये सब आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। यही कूपन कोड लगा दीजिएगा तो जो फीस है वो तुरंत आधी हो जाएगी, फिफ्टी परसेंट फीस हो जाएगी और आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। मात्र साढ़े चार सौ, तीन सौ, साढ़े चार सौ रुपये में किसी भी कोर्स की आप तैयारी कर सकते हैं, किसी भी एग्जाम की, एम पी एस आई वगैरह की, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं हिंदी की। तो तीन से चार मुहावरे आज पूछे गए हैं और दो लोकोक्ति पूछी गई हैं। कुल मिलाकर के लगभग पांच प्रश्न आपके मुहावरे और लोकोक्ति से पूछे गए हैं, ठीक है ना। चलिए और बात करते हैं अलंकार की। तो यमक और श्लेष अलंकार का उदाहरण देकर के पूछा था, इस पे कौन सा अलंकार है, ठीक है। दो प्रश्न समानार्थी के, पैराजम्बल हिंदी में सात से आठ प्रश्न पैराजम्बल हिंदी में भी आ रहे हैं। पर्यायवाची पूछा गया है। वर्तनी के तीन प्रश्न पूछे गए हैं, शुद्ध अशुद्ध वाक्यों के तीन प्रश्न, दो प्रश्न विलोम से और उपसर्ग प्रत्यय से भी एक एक प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। बात रीजनिंग की करते हैं तो रीजनिंग में रेशियो वाली, ये रेशन नहीं है, रेशियो वाली रीजनिंग जो होती है ना कि ए इक्वल टू ट्वेंटी सेवन, तो बताइए बी इक्वल टू क्या होगा, ऐसे वाले जो प्रश्न होते हैं, चार से पांच प्रश्न देखने को मिले हैं ऐसे वाले, तो अच्छे से प्रैक्टिस करके जाइएगा। एक नॉर्मल कैलेंडर वाला प्रश्न पूछा गया था कि इसकी आयु जो है इतनी तारीख को इसकी आयु इतनी है, तो बताइए आज के तीन तीन माह चार दिन पाँच सौ बासठ दिन बाद इसकी आयु क्या हो जाएगी, वो वाले प्रश्न, ठीक है। तो कैलेंडर से एक प्रश्न ऐसा वाला आया था। सिटिंग जो है सर्किल में बैठा करके, सर्किल में बिठा करके फिर पूछा था कौन किसके दाएं हैं कौन किसके बाएं हैं, नॉर्मल प्रश्न था। कथन निष्कर्ष के दो प्रश्न, कोडिंग डिकोडिंग के पाँच से छः प्रश्न आ रहे हैं, दो प्रश्न रैंकिंग के भी थे, ठीक है। नंबर सीरीज से भी दो से तीन प्रश्न, अल्फाबेटिक और ये वाली दोनों नंबर सीरीज थी, ठीक है, नंबर वाली सीरीज भी थी और अल्फाबेटिक वाली भी थी, ठीक है। ब्लड रिलेशन के तीन प्रश्न बड़े सिंपल ब्लड रिलेशन आई थी आज, आज कोडिंग वाली नहीं आई थी, आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगली आकृति के चार से पांच प्रश्न नेक्स्ट आकृति वाले आ रहे हैं, उसकी आप अच्छे से प्रैक्टिस करके जाइएगा। और एक प्रश्न वाटर वो मिरर इमेज का भी एक प्रश्न आता। एक बात और आपको बता दें, मैथ रीजनिंग दोनों मिलाकर के लगभग पिचहत्तर नंबर की आ रही है, तो मैथ रीजनिंग पर कमांड करके जाइएगा। यही सारे प्रश्न जो है, ये टॉपिक हम आपको बता दे रहे हैं, इनकी ज़्यादा से ज़्यादा और कम टाइम में इसको अचीव करने की प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। बाकी जो हमारा टेलीग्राम चैनल है Success junction ना, उसके अंदर एक और चैनल है Success junction लाइव, अगर डायरेक्ट सर्च करने पर मिल जाए तो उसको ज्वाइन कर लेना। उसमें हमने बाकायदा एक ऐप डाल दिया जहां से आप अपनी कैलकुलेशन फास्ट कर सकते हैं, कुछ किताबों की पूरी की पूरी पीडीएफ डाल दी और पूरी किताब आप डाउनलोड कर सकते हैं वहां से, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हम वहाँ पर करते रहते हैं, क्योंकि देखिए मेन चैनल पर हम किताबें वगैरह नहीं डाल सकते, ठीक है। अलग चैनल बना दिया, उसमें पूरी पूरी किताब डाल देते हैं, पूरी इंग्लिश की किताब मिल जाएगी, पूरी एम पी एस आई का पूरा study material free of cost आपको मिल जाएगा वहाँ पर, तो उसको भी जरूर ज्वाइन कर लेना वो टेलीग्राम चैनल, ठीक है। डायरेक्ट सर्च कर लीजिए Success junction लाइव, अगर आ जाए तो वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो मेन चैनल में जाकर के आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। मैथ की बात करें तो एलिगेशन से भी आज प्रश्न आए थे, एक से दो प्रश्न एलिगेशन के, रेशियो के तीन से चार प्रश्न देखने को मिले हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एस आई सी आई के डिफरेंस वाला प्रश्न, लगातार चार दिन से एस आई सी आई का दो साल और तीन साल का डिफरेंस आ रहा है, तो प्रैक्टिस अच्छे से करके जाइए। और उसके अलावा सी I S I के तीन प्रश्न और आए थे, यानी कुल मिलाकर के पाँच से छः प्रश्न सी I S I के देखने को मिले हैं। एक प्रश्न सर्किल से था, प्रॉफिट लॉस से तीन से चार प्रश्न, ये प्रॉफिट लॉस भी ट्रेंडिंग बना हुआ है, तीन से चार प्रश्न प्रॉफिट लॉस के हैं।
टाइम एंड वर्क क्या क्षमता वाले दो प्रश्न आए थे, इसकी क्षमता इतनी है, बी की क्षमता इतनी है, दोनों मिलकर इतने दिन करते हैं, बताइए एक कितने दिन में कर लेगा, ऐसा प्रश्न था, ठीक है। हाइट एंड डिस्टेंस का भी एक प्रश्न था, ऐसा वाला डिग्री वाला, ठीक है ना, यहाँ पर कुछ एंगल दिया था थर्टी डिग्री, फिर इसकी कुछ ऊंचाई दी थी, इसकी दूरी वगैरह, ये वाले जो प्रश्न होते हैं ये पूछे गए हैं। त्रिभुज का एक प्रश्न आया था, डीआई और बार ग्राफ के तीन प्रश्न डीआई के थे। चिन्ह परिवर्तन करने वाले, यानी कि प्लस को माइनस कर दें, माइनस को प्लस कर दें, फिर वो कैलकुलेशन सॉल्व करके क्या आ जाएगा, इसका चिन्ह पर चिन्ह परिवर्तित कर दें, प्लस वगैरह वो जो कर दें, ये वाले प्रश्न भी तीन से चार प्रश्न देखने को मिले हैं, ठीक है। परसेंटेज के चार से पाँच प्रश्न थे, नावधारा का एक प्रश्न था और पाई चार्ट के तीन प्रश्न आज देखने को मिले हैं। बात करते हैं कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर में पूछा गया था वीपीएन का फुल फॉर्म क्या होता है, तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क वीपीएन का फुल फॉर्म होता है, ये प्रश्न आज पूछा गया। पाइथन का निर्माण कब हुआ था, ये पूछा गया है, ठीक है। किस उपकरण में लाइट जाने के बाद भी करंट रहता है सीपीयू के अंदर, वो पूछा गया, ठीक है। रजिस्टर क्या है, तो मेमोरी का एक पार्ट होता है, ये पूछा गया है। दो प्रश्न मेमोरी से पूछे गए हैं। एम एस एक्सेल से छः से सात प्रश्न आए हैं। जावा कोडिंग पूछी गई है, जावा की कोडिंग दे करके दो प्रश्न जावा को जावा कोडिंग के और दो तीन प्रश्न जो है जावा के और अंदर से प्रश्न आए थे। एक प्रश्न सी प्लस प्लस से था, ठीक है। एक प्रश्न आया था क्रिप्टो लॉकर और बाइडूम क्या है, ठीक है ना, मतलब ये वॉर्म है या फिर ये वायरस है या क्या है ये क्रिप्टो लॉकर और बाइडूम, तो अच्छे से पढ़ करके जाइएगा इन सारी चीज़ों को, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं पावर पॉइंट की सर्च की शॉर्टकट की क्या होती है, ये पूछा गया था। आगे बात करें मैनेजमेंट, तो मैनेजमेंट की बात करते हो तो इकोनॉमिक्स के तीन प्रश्न आज मैनेजमेंट में देखने को मिले हैं। हम पहले भी कह रहे हैं इकोनॉमिक्स वाली हमारी जो वीडियो डली है, दोनों वीडियो देख करके जाइए। कल हमने आपको स्क्रीनशॉट दिखाए थे कि बहुत से लोगों ने सीधे कमेंट किया कि सर कल आपकी जो इसको इकोनॉमिक्स वाली वीडियो है उससे बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, तो वो दोनों वीडियो देख करके जाइएगा, ठीक है। आप पटवारी प्रैक्टिस सेट में जाएंगे, इसके अंदर प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर वो दोनों वीडियो आपको मिल जाएगी, या फिर आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं जीडीपी बाई Success junction, तो वहाँ पर भी आपको वो वीडियो देखने को मिल जाएगी, ठीक है। बाकी ग्राहक संतुष्टि से प्रश्न आए थे, योजना का प्रश्न था, अकाउंटिंग का प्रश्न था, विपणन के दो प्रश्न थे और लेखक का नाम देकर के उनकी रचना पूछी गई थी, मतलब रचना देकर के नाम पूछा था। नियोजन के तीन प्रश्न और केस स्टडी के चार से पाँच प्रश्न लॉजिकल वाले आ रहे हैं, तो केस स्टडी की वीडियो ऑलरेडी हमने बना दी है, ठीक है। सर्च कीजिएगा केस स्टडी प्रबंधन बाई Success junction, तो वहाँ पर आपको जो है वो केस स्टडी वाली वीडियो मिल जाएगी, क्योंकि लॉजिकल वाले प्रश्न चार से पाँच प्रश्न आ रहे हैं, बहुत बड़ी जो है ये मार्जिन रखते हैं आपके चार से पाँच प्रश्न। तो वहाँ पर ट्रिक बताइए हमने कैसे आप लॉजिकल वाले प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, तो एक बार जरूर देख लेना, ठीक है। चलिए इंग्लिश की बात कर लेते हैं, तो पी क्यू आर एस वही बात है, यहाँ पर कोई चेंजमेंट नहीं है। छः से सात P Q R S, P Q R S की वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं और आज के जो पी क्यू आर एस है ना वो हमारी ट्रिक के आधार पर ही आए थे। हमने आपको बताया था कुछ नहीं करना, बहुत बड़े बड़े पी क्यू आर एस आ रहे हैं, लेकिन वही कनेक्ट वाला जो है ना, कनेक्ट वाला, वो पूरा कनेक्ट वाला रूल यहाँ पर काम कर रहा है। हमारे दो स्टूडेंट गए थे, दोनों ने बताया कि सर हमने आपकी पी क्यू आर एस वाली वीडियो देखी थी, उसमें कनेक्ट वाला जो रूल कर रहा था, कनेक्ट वाला पेयर बनाने वाला, उस रूल को फॉलो करते हुए सर हमने आराम से पी क्यू आर एस सॉल्व कर लिए थे। वही हमने कहा था ना, कैन के बाद में हमेशा वी वन आएगा, टू के बाद में कहीं पर वी वन दिखाई दे रहा है तो उसको पेयर बना लीजिए, ठीक है ना। और उसके बाद में ये काम लास्ट में होगा, जो भी काम लास्ट में होगा उसमें कोई रीजन दिया होगा, ऐसा करके जो हमने आपको ट्रिक बताई थी उसी ट्रिक पर जो है आसानी से वो सारे के सारे P Q R S solve हो रहे थे। बस देखने में बड़े बड़े लग रहे थे, लेकिन उस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो आराम से आप सॉल्व कर सकते हैं। वो ट्रिक वाली वीडियो आपको इसी वीडियो के अंत में दिखाई दे जाएगी पी क्यू आर एस की, इसी स्क्रीन पर, उसको जरूर देख लीजिएगा, ठीक है।
एक्टिव पैसिव के चार से पाँच प्रश्न एक्टिव पैसिव भी हम बना चुके हैं। डायरेक्ट इनडायरेक्ट या फिर नरेशन के चार प्रश्न आए हैं। अब सोच रहे हैं कि नरेशन की वीडियो हम बना दें, ठीक है ना। तो कल तो सुबह स्टैटिक जी के आने वाली है, आप ही कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए कि नरेशन की वीडियो हम कब लेकर के आएँ, ठीक है। चलिए वन वर्ड सब्सटीट्यूशन के एक से दो प्रश्न हैं और उसके बाद में कॉमन एरर के भी एक से दो प्रश्न देखने को मिले हैं, स्पेलिंग चेकिंग के भी दो से तीन प्रश्न देखने को मिले हैं। बात करते हैं ओवरऑल सब्जेक्ट की, तो लगभग सत्तर प्लस प्रश्न जो है वो आपके मैथ रीजनिंग को मिलाकर के आ रहे हैं, जिसमें चालीस नंबर का आपका मैथ ही मैथ आ रहा है, ठीक है। चलिए जीके साइंस की बात करते हैं तो चालीस तैंतालीस चौवालीस नंबर का आपका जीके साइंस आ रहा है। कंप्यूटर पूरा बीस नंबर का आ रहा है, मतलब कि कमी है, बीस नंबर ठीक ठाक ही है, ठीक है। बाकी मैनेजमेंट अठारह नंबर का आ रहा है, पंद्रह से अठारह नंबर का। इसके अलावा इंग्लिश आपकी पूरी पच्चीस नंबर की आ रही है और वही पी क्यू आर एस वाले ज़्यादा प्रश्न आ रहे हैं, तो वो वीडियो पी क्यू आर एस वाली हमारी जरूर देख लेना, बीस हज़ार से ऊपर जो उस पर व्यूज जा चुके हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिंदी आपकी चौबीस नंबर की है। टोटल कट ऑफ की बात करें तो पेपर इतना सरल भी नहीं आया था, इतना कठिन भी नहीं आया था, मॉडरेट लेवल का पेपर था। तो आपका जो कट ऑफ है वो मैं बात करूँ तो एक सौ छत्तीस, एक सौ बत्तीस से एक सौ छत्तीस के बीच में जो भी है वो अपने आप को सेफ जोन में समझ सकते हैं, ठीक है। तो वो सेफ जोन में है। अब वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी आप अगर अपनी प्रैक्टिस करना चाहते हैं, टाइम मैनेजमेंट करना चाहते हैं, कोई भी नया कोर्स करना चाहते हैं व्यापम का कम फीस पर, तो आप जो है chauhan academy ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पर आप कोई भी कोर्स खरीदिए, अतुल टेन कूपन कोड लगा देंगे तो तुरंत पचास परसेंट ऑफ हो जाएगा। जैसे एम पी डी जे का कोर्स है नौ सौ निन्यानवे का है, ये कूपन कोड लगाएंगे तो आपको पाँच सौ रुपये का मिल जाएगा, ठीक है। एम पी एस आई का कोर्स है आठ सौ रुपये का है, ये कूपन कोड लगाएंगे तो चार सौ रुपये का मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसे जाकर के आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। अच्छे टीचर, काफ़ी नए नए टीचर भी वहाँ पर आए हैं अच्छा पढ़ाने के लिए, तो आप वहाँ पर जाकर के ऐप डाउनलोड करके वहाँ से कोई भी कोर्स परचेज कर सकते हैं और कम पैसों में अपनी अच्छी खासी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसे लगी। और अपने प्रश्नों को एक बार फिर से मैं आपसे कह रहा हूँ, अपने प्रश्नों को जरूर से जरूर एक घंटे के भीतर इस नंबर पर जरूर भेज दिया कीजिए, ठीक है। और हमारा टेलीग्राम चैनल है जहाँ से आप इसको जो है ज्वाइन कर सकते हैं, इसका पीडीएफ टेलीग्राम की लिंक भी आपको दी गई है। बाकी Success junction नाम से आप सर्च भी कर सकते हैं। कोई भी आपको दिक्कत हो तो मिस्टर अतुल एट हंड्रेड नाम से हमारी जो है इंस्टाग्राम आईडी है, उस पर आप अपने प्रश्नों को भेज सकते हैं। फॉलो करेंगे, फॉलो करके आप हमसे कोई भी प्रश्न वहाँ पर पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी जल्दी मिलते हैं शाम वाले एग्जाम एनालिसिस में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। एक मिनट।